कुछ तो ऐसा है जो सबको बहुत ही पसंद आता है। इस Biryani का नाम लेते ही सबके चेहरे खिल से जाते हैं। ऐसा क्या है तो ये तो खाने वाला ही और बनाने वाला ही जानता है। तो चलिए क्यों ना आज हम भी बना के इसे देख लेते हैं क्या है इसमें ऐसा। तो बनाने का तरीका बहुत ही सिंपल है, ज़रा सा मेजरमेंट और फ्रेश चीज़ों का आप इस्तेमाल कीजिएगा, बहुत ही ईजिली बन जाता है। नाम सुनने में भले ही लगता है थोड़ा मुश्किल है, लेकिन एक बार आपने बना लिया ना तो सबसे आसान और सबसे इजी लगता है ये Biryani. बहुत झटपट बन जाता है, सब्जी चावल दोनों एक साथ ही बन जाता है, अलग-अलग बनाने की भी ज़रूरत नहीं है। वेजिटेबल नहीं, Nutrila के साथ हम इसे हम बना रहे हैं। तो Nutrila को अच्छे से धो लीजिएगा, धो के साफ़ करने के बाद हम इसे थोड़ा सा बॉयल करेंगे। बॉयल करने के लिए इसमें नमक और हल्दी डाल दीजिए, इससे बहुत अच्छा कलर आएगा, इसलिए हल्दी डाल दिया है। अब इसे हम कुक होने देते हैं। और यहाँ पे जब वो कुक हो गया था तो मैंने अच्छे से निचोड़ लिया था इसका पानी और उसे यहाँ पे दो चम्मच जितना ऑयल डाल के इसे हम हल्का सा फ्राई कर रहे हैं। स्टर फ्राई ज़रूर कर लीजिएगा, इससे इसमें जो भी पानी है वो तो निकल ही जाएगा, प्लस इसमें जो कच्चापन है वो भी इसका थोड़ा भुन जाने पे अच्छा स्वाद आता है। तो दो तीन मिनट के जितना ही आपको टाइम लगेगा, इसे एक बार दो बार से चला लीजिए। इस तरह से चिपकता है थोड़ा, लेकिन आप धीमी आंच रखिएगा तो ये आसानी से निकल भी जाता है। तो यहाँ रोस्ट हो गया था। तो मैरिनेट करने के लिए मैं यहाँ पे पाँच से छः चम्मच जितना दही ले लिए हैं। दही आप कोशिश कीजिएगा खट्टा ना इस्तेमाल करें, फ्रेश दही लीजिएगा। जैसा कि मैंने कहा कि Biryani में हर चीज़ अगर आप फ्रेश इस्तेमाल करेंगे ना तो बहुत स्वादिष्ट बनेगा। तो एक चम्मच जितना यहाँ पे कुटा हुआ धनिया का पाउडर डाल दिया है, दो चम्मच जितना मैंने यहाँ पे ये देगी मिर्च डाल दी है, इससे इसमें कलर बहुत अच्छा आएगा, एक्स्ट्रा कलर डालने की आपको ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी। एक चम्मच जितना गरम मसाला और दो चम्मच जितना अदरक लहसुन का पेस्ट डाल दिया है। अब इन सबको अच्छे से यहाँ पे मिक्स कर लीजिए, अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिए ताकि दही का भी जो भी लंप है वो अच्छे से मिक्स हो जाए, कोई भी गांठ ना रहे। बिल्कुल स्मूथ मिक्स हो जाने के बाद जो हमने Nutrila को फ्राई करके रखा था उसे हम इसमें ऐड कर देंगे। और इसमें डालने के बाद आपको कम से कम दो घंटा तो रखना ही है। अगर आप ओवरनाइट रख लें तो क्या ही बात है, इसमें इसका स्वाद तो डबल ही हो जाएगा। तो इस तरह से मिलाकर हम इसमें डाल देंगे और दो घंटे तक के लिए इसे मैरिनेट होने देते हैं। तो जब तक Nutrila मैरिनेट होता है, Biryani में और क्या-क्या चीज़ें चाहिए उसकी भी तैयारी कर लेते हैं। तो चावल को हम पहले यहाँ पे 80% जितना कुक करना है। तो आप कोशिश कीजिएगा चावल को कुक करने से पहले जो हम पानी बैठाएंगे ना उसमें ये सारी चीज़ें हम डाल दें। गरम मसाला, थोड़ा सा सहजीरा, एक बड़ी इलायची, एक दो दालचीनी, थोड़े से काली मिर्च और लौंग डाल दिया है। गरम मसाला ये डालना बहुत ज़रूरी है। आप देख सकते हैं इससे पानी में कितना अच्छा कलर आया है। यही कलर और ये स्वाद चावल में भी आ जाएगा।
आप चाहे
जितना भी मसाला और जितनी भी तैयारी कर लें, अगर चावल अच्छे से कुक नहीं होगा ना तो फिर Biryani में वो बात ही नहीं आती है।
तो मेन तो इसका चावल ही है, इसलिए आपको इसे बीच में स्टर करते रहना है, देखते रहना है चावल ओवर कुक ना हो जाए। तो ओवर कुक नहीं होने देना है, 80% जितना ही इसे कुक होने देना है। तो जब तक वो बनता है तब तक हम यहाँ Biryani का मसाला भी तैयार कर लेते हैं। वन टीस्पून धनिया, हाफ टी स्पून जीरा और यहाँ छोटी इलायची है सात आठ। थोड़े से यहाँ पे मैंने स्टार अनियन जो होता है वो गरम मसाला लिया है और यहाँ दालचीनी है तीन चार, जावित्री और ये जायफल है उसका हाफ टुकड़ा है और यहाँ पे थोड़े से हाफ टी स्पून जितना काली मिर्ची है। इन सबको आपको हल्का सा ही गर्म करना है, बहुत ज़्यादा भूनना नहीं है, बस गर्म हो जाए और जैसे ही इसकी खुशबू आने लगेगी आप गैस के फ्लेम को बंद कर दीजिएगा और इसका पाउडर मसाला बना के तैयार कर लीजिएगा। तो पाउडर मसाला बन के मैंने तैयार कर लिया था और यहाँ पे देखिए हमारा चावल भी 80% जितना कुक हो गया है। तो ये कैसे पता चलेगा, तो आप इसमें से एक दाना ले लीजिए और हाथों से आप ऐसे मैश करिएगा ना तो हल्का सा यहाँ पे देखिए दब रहा है।
तो अब हम सारे चावल को यहाँ से अच्छी तरह से छान लेंगे। छन्नी में आप इसे रख लीजिए ताकि सारा पानी अच्छे से यहाँ निकल जाए और पानी निकल जाएगा तो आप इसे खुले बर्तन में एक डाल दीजिए ताकि इसमें जो भी स्टीम है वो आसानी से निकल जाए और हमारा राइस ओवर कुक ना हो। तो आप जब भी चावल बनाइएगा खुले बर्तन वाले पतीले का ही इस्तेमाल कीजिएगा, जिस ताकि चावल अच्छी तरह से खिल जाए, दबे नहीं। इसलिए जितना बड़ा बर्तन लीजिएगा उतना ही अच्छा।
आपके चावल के दाने भी उतने ही अच्छे अच्छे खिले खिले से बनेंगे। और यहाँ पे मैं प्याज को स्लाइस में काट रही हूँ, इस तरह से लंबे लंबे स्लाइस में काट लीजिए। ज़्यादा बारीक या मोटा से फ़र्क नहीं बन पड़ता है, लेकिन इक्वल साइज़ का होना चाहिए, कोई मोटा कोई पतला नहीं होना चाहिए। इक्वल साइज़ में काटेंगे तो ये अच्छे से फ्राई होगा, इक्वली भुनेगा और एक जैसा कलर आएगा सब में। तो ऑयल डाल दीजिए। ऑयल इतना होना चाहिए कि जितना भी आप बरिस्ता बना रहे हो ना इस प्याज का, वो अच्छी तरह से इस ऑयल में डिप हो जाए, यानी कि प्याज अच्छे से डूब जाने चाहिए, इतना तो ऑयल होना ही चाहिए, तभी ये अच्छे से भुनेगा। और देखिए ये यहाँ पे हल्का ब्राउन ही हुआ चला था, तब हम इसे यहाँ से निकाल लेंगे। आप इसे पूरा भूरा होने तक मत वेट कीजिएगा, नहीं तो फिर ये बाद में काला हो जाएगा। तो जब तक इतना ही लाल रहेगा तब आपको इसे सारे प्याज को इसमें से निकाल लेना है। और निकालने के बाद एक टिश्यू पेपर पे अच्छी तरह से तुरंत ही फैला दीजिएगा, नहीं तो फिर ये आपस में चिपक के जाएंगे, अच्छे खिले खिले से ये बनेंगे नहीं। तो जैसे ही ये देखिए यहाँ पे कुक हो गया था, मैंने इसे पेपर में फैला दिया। और जो ऑयल ऑयल यहाँ पे बचा हुआ है उसी में मैं थोड़े से काजू को भी फ्राई कर ले रही हूँ। काजू फ्राई करके हम इसे यहाँ से निकाल लेंगे। उसके बाद भी अगर आपको लगता है कि ऑयल अभी भी ज़्यादा है तो हाफ ऑयल को आप साइड कर दीजिए और हाफ ऑयल में ही हम फिर इसमें न्यूट्रेला डालकर, तो क्योंकि हमने इसे दही में कोट करके रखा हुआ था तो इसलिए आपको लगातार चलाना होगा ताकि दही फट ना जाए। तो दो तीन मिनट तक आप इसे कंटिन्यू चलाते रहिए और जैसे ही ये भून जाएगा, आप देख रहे हैं ऑयल यहाँ पे रिलीज़ कर देगा ये, उसके बाद यहाँ पे हमने जो प्याज का बरिस्ता बना के डाला था, एक चम्मच जितना उसे ऐड कर दीजिए। दो चम्मच जितना जो हमने Biryani मसाला बना के तैयार किया था उसे ऐड कर देंगे। और फिर एक मिनट के लिए ही जितना ही आपको इसे अच्छे से इसमें मिक्स कर लेना है। Biryani का स्वाद न्यूट्रेला में भी तो आना चाहिए ना। उसके बाद जब ये अच्छे से भून जाएगा, अगर आपको लग रहा है कि यहाँ पे न्यूट्रेला बहुत ज़्यादा ड्राई हो रहा है तो आप थोड़ा सा पानी यहीं ऐड कर सकते हैं। पर आप देख रहे हैं कि जैसा कि मेरे न्यूट्रेला में अच्छा खासा मॉइस्चर है तो मुझे यहाँ पानी ऐड करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि चावल डालने के बाद हम इसे दम देंगे ना तो चावल कहीं चिपक ना जाए, इसलिए इसमें थोड़ा सा मॉइस्चर और पानी होना ज़रूरी है। तो फिर मैंने यहाँ क्या किया कि हाफ न्यूट्रेला को निकाल लिया, क्योंकि अब हम यहाँ पे लेयरिंग करेंगे ना, तो इसलिए हाफ न्यूट्रेला निकाल लिया है। और जो हाफ न्यूट्रेला है इसे मैं इसी पैन में अच्छे से फैला दूंगी सब तरफ से। उसके बाद जो हमारा राइस है उसे डाल देंगे इसके ऊपर से।
और राइस के ऊपर से ये बरिस्ता, थोड़े से काजू और यहाँ पे केसर वाला दूध ज़रूर डालिएगा, इससे अच्छा कलर और स्वाद ज़रूर आता है। तो चार चम्मच जितना ही यहाँ पे मैं केसर वाला दूध भी ऐड कर रही हूँ। ये भी राइस में मॉइस्चर को मेंटेन करेगा और अच्छा से लॉक करे और चावल चिपके नहीं, इसलिए यहाँ पे तीन चार चम्मच जितना आप देसी घी भी डाल दीजिएगा, तो चावल खिले खिले रहेंगे, आपस में चिपके नहीं। और उसके बाद जो ये न्यूट्रेला था बचा हुआ वो भी मैंने इसके ऊपर डाल दिया है। अब एक और लेयर करेंगे हम राइस का, और राइस का लेयर करने के बाद फिर से बरिस्ता, काजू, केसर का दूध, पुदीना के पत्ते, हरी मिर्ची, थोड़े थोड़े इसके ऊपर से आप टॉपिंग कर दीजिए, दिखने में बहुत खूबसूरत लगते हैं। ये सब कुछ ज़रूर डालिएगा, यही तो Biryani का स्वाद और इसका लुक दोनों ही बढ़ाता है। पुदीना के पत्ते भी डालने बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। लास्ट में फिर से दो चम्मच जितना देसी घी डाल दीजिए। रोज़ वाटर या केवड़ा वाटर है तो दो तीन बूंद वो भी डाल दीजिए। आप यकीन नहीं कीजिएगा कि जैसे ही ये दम पे गई थी Biryani,
इस Biryani के सुगंध से पूरा घर महक गया था। पाँच सात मिनट दीजिएगा इसे बिल्कुल सिम करके दम दे दीजिए। थोड़ा सा इसे मिक्स होने दीजिए मसाले के साथ राइस को, राइस को मसाले के साथ। तो जब तक दम देता है तब तक हम फटाफट इसके साथ रायता बना लेते हैं। तो रायता बनाने के लिए मैंने घी का इस्तेमाल किया है। घी का रायता बनाएंगे तो गाढ़ा गाढ़ा दही लीजिएगा, बिल्कुल खट्टी नहीं होनी चाहिए। अगर खट्टी है तो थोड़ी सी चीनी डाल दीजिएगा, थोड़ा सा काला नमक डाल दीजिए, धनिया के पत्ते, हरी मिर्ची, ये सब कुछ इसमें डाल दीजिए। और घी को मैंने हल्का सा यहाँ पे स्टीम कर लिया था। स्टीम करने के बाद इसे मैं घिस लिया था और घिस कर इस तरह से बना लीजिएगा ग्रेट करके, और इसे भी इसमें मिक्स कर दीजिए। मिक्स कर लीजिए अच्छे से। उसके बाद अब इसमें एक तड़का लगा लेते हैं फटाफट। राई, हींग और कड़ी पत्ता का ही बस मैंने यहाँ पे इसमें तड़का लगाया था। और ये घिया का रायता बहुत ही टेस्टी और स्वादिष्ट बन के तैयार हुआ था। ये Biryani के साथ बहुत ही अच्छा लग रहा था।
आप अपने पसंद का कोई भी रायता बना सकते हैं, पर मुझे तो ये बहुत अच्छा लगा था। और ये देखिए, बात करते करते हमारी Biryani भी बनकर तैयार हो गई है। क्या कलर आया है और खुशबू आप तक नहीं पहुंचा पा रही हूँ मैं, बस इसी की बात की कमी है।
Biryani.
Biryani का कलर देख लीजिए, चावल देख लीजिए, सब कुछ परफेक्ट बनकर तैयार हुआ था। स्वाद भी परफेक्ट था। आप यकीन नहीं कीजिएगा, एक बार बनाइएगा तो आप इसके फ़ैन हो जाएंगे। जैसे कि मैं बनाने के बाद और खाने के बाद इसकी फ़ैन हो गई हूँ। मुझे तो यह बहुत ही इजी लगता है और कलर देख के तो भूख और भी बढ़ा देता है। राइस देखिए कितना परफेक्ट कुक हुआ है, बिल्कुल भी बर्तन में नहीं चिपका है, एक एक दाना खिला खिला हुआ बना है। और जो Nutrila है, Nutrila में जो मॉइस्चर है वो भी आप देख सकते हैं बिल्कुल सॉफ्ट बन के तैयार हुआ है, बिल्कुल हार्ड नहीं है, एकदम जूसी और बहुत ही टेस्टी बना था ये Biryani. एक बार तो आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको और आपके फैमिली को बहुत पसंद आएगा। तो ये टेस्टी सी रेसिपी आपको कैसी लगी, अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक दे दीजिएगा। यहाँ तक वीडियो देख ही लिया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। ऐसे ही अच्छी और टेस्टी सी रेसिपी मैं आपको लेती आऊँगी। मेरे वीडियो पे बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट रेसिपी के साथ।